Exam Lines में आपका स्वागत है। निम्नलिखित सभी प्रकार के प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाने वाले सामान्य ज्ञान के अति महत्वपूर्ण प्रश्न। एक, सभी कक्षा क्लास सिक्स से ट्वेल्व के लिए। दो, SSC के सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए। तीन, upsc के सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए। चार, रेलवे के सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए। पाँच, राज्य और केंद्र सरकार के अंतर्गत सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए। सामान्य ज्ञान के इन प्रश्नों को ध्यानपूर्वक पढ़ें और इसे याद रखने की कोशिश करें। प्रश्न, भारत में पाए जाने वाले कुल ऊंटों की संख्या का 50 प्रतिशत किस नस्ल के होते हैं? A Jodhpuri, B Bikaner, C Gomat, D Jaisalmeri. उत्तर बी बीकानेर। प्रश्न, लाल बहादुर शास्त्री हवाई अड्डा भारत के किस राज्य में अवस्थित है? A Uttar Pradesh, B Bihar, C Maharashtra, D Andhra Pradesh. उत्तर ए उत्तर प्रदेश। प्रश्न, नंदा देवी पर्वत चोटी भारत के किस राज्य में स्थित है? A Sikkim, B Jammu Kashmir, C Uttarakhand, D Arunachal Pradesh. उत्तर सी उत्तराखंड। प्रश्न, भारत की मेरिनो भेड़ कहलाता है? A Chokla, B Pugal, C Nali, D Magar. उत्तर ए चोकला। प्रश्न, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान का मुख्यालय कहाँ अवस्थित है? A Thiruvananthapuram, B Bangalore, C Hyderabad, D Ahmedabad. उत्तर बी बेंगलोर। प्रश्न, भारत में शुद्ध सिंचित क्षेत्र में राजस्थान का कितना हिस्सा है? A seven point seven percent, B eight point nine percent, C eight point eight percent, D five point nine percent. उत्तर ए सेवन पॉइंट सेवन प्रतिशत। प्रश्न, डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ अवस्थित है? A Lucknow, B Hyderabad, C Guwahati, D Nagpur. उत्तर डी नागपुर। प्रश्न, कंचनजंघा पर्वत चोटी कहाँ अवस्थित है? A Nepal Bharat, B Nepal Tibet, C Nepal, D Bharat. उत्तर डी भारत। प्रश्न, भारतीय मरुस्थल की एक महत्वपूर्ण नदी है? A Luni, B Beas, C Krishna, D Narmada. उत्तर ए लूनी। प्रश्न, भारत किस वर्ष राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन किया? एक वर्ष 2010, बी वर्ष 2014, सी वर्ष 2018, डी वर्ष 2006।
उत्तर ए वर्ष 2010। प्रश्न, इंदिरा गांधी नहर किस नदी के संगम से निकाली गई है? A Chambal Yamuna, B Ravi Beas, C Sutlej Ravi, D Beas Sutlej. उत्तर डी व्यास सतलज। प्रश्न, भारत का वह बंदरगाह कौन सा है जो जापान को कच्चा लोहा निर्यात करता है? A Nammu Mangalore, B Kolkata, C Paradip, D Chennai. उत्तर सी पारादीप। प्रश्न, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? A Visakhapatnam, B Mumbai, C Paradip, D Kandla. उत्तर डी कांडला। प्रश्न, भारत की किस नदी को वृद्ध गंगा कहा जाता है? A Krishna, B Narmada, C Kaveri, D Godavari. उत्तर डी गोदावरी। प्रश्न, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? A Dadabhai Naoroji, B Womesh Chandra Banerjee, C Surendranath Banerjee, D M G Ranade. उत्तर बी वोमेश चंद्र बैनर्जी। प्रश्न, गंग नहर जो सबसे पुरानी नहरों में से है, का निर्माण गंग सिंह जी ने कब करवाया? ए 1930 ईस्वी, बी 1927 ईस्वी, सी 1944 ईस्वी, डी 1932 ईस्वी। उत्तर बी 1927 ईस्वी। प्रश्न, निम्न में से किस देश के साथ भारत की सबसे लंबी सीमा रेखा लगती है? ए चीन, B Nepal, C Bangladesh, D Pakistan. उत्तर सी बांग्लादेश। प्रश्न, भारत में उकाई सिंचाई परियोजना किस राज्य में स्थित है? ए मध्य प्रदेश में, बी गुजरात में, सी कर्नाटक में, डी महाराष्ट्र में। उत्तर बी गुजरात में। प्रश्न, भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है? A N H one, B N H eight, C N H forty four, D N H eleven. उत्तर सी एन एच चौवालीस। प्रश्न, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? A Chandragupta Maurya, B Samudragupta, C Kanishka, D Pushyamitra. उत्तर बी समुद्रगुप्त। प्रश्न, इंदिरा गांधी नहर परियोजना को पानी किस बांध से मिलता है? A Punjab, B Rajasthan, C Himachal Pradesh, D Haryana.
उत्तर ए पंजाब। प्रश्न, चिल्का झील भारत के किस राज्य में अवस्थित है? A Jammu Kashmir, B Odisha, C Andhra Pradesh, D Maharashtra. उत्तर ए जम्मू कश्मीर। प्रश्न, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन की स्थापना कब हुई है? ए वर्ष उन्नीस सौ बासठ, बी वर्ष उन्नीस सौ पैंसठ, सी वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर, डी वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर। उत्तर सी वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर। प्रश्न, लोनार झील भारत के किस राज्य में है? A Manipur, B Maharashtra, C Karnataka, D Kerala. उत्तर बी महाराष्ट्र। प्रश्न, मौलिक कर्तव्यों को किस देश से ग्रहण किया गया है? A America, B France, C Japan, D Soviet संघ। उत्तर डी सोवियत संघ।